तो दोस्तों देखिए यह मैंने अपनी वीडियो शूट करने लिए रिंग लाइट मंगाई थी और आज आपको इसके अन्बॉक्सिंग करके दिखाता हूं कि यह जो रिंग लाइट होती है यह कैसी होती है कैस में मरलविस के अंदर क्या कुछ होता है कैसी लाइट वगरा द देती है कि दोस्तों इस डब्ब्बे को मैं अन्बॉक्स करके यहां से आपको दिखाऊंगो किस तरह की रिंग लाइट इसमें निकलती है और दोस्तों आपको बदा दूँ रिंग लाइट का कुछ लुकेशन जो देखने मोचा कुछ इस तरह का ही होता है जो आपको गोल- सब्सक्राइब के बीच में मिली थी और दोस्तों इसमें की काफी बड़ी बड़ी हैवी रिंग लाइट भी आती है तो मैं आपको इस स्टार्टिंग में इसकी अन्बॉक्सिंग करके दिखा रहा हूं जो सबसे सस्ती है आप इसे देख लिए इसमें क्या निकलता है उसी लेकिन उसके प्राइज भी जादा होंगे लेकिन सेम इस तरह है कि हाँ ठोड़ा बड़ी यह घेरा होता है यह बड़ा और छोटा जरूर हो जाएगा लेकिन दोस्तों मिलेगी इसी ट्राइप की चली मैं आपको दिखा दू यह विदावत इस्टेंड है दोस्तों क्योंकि इसमें बताऊंगा दोस्तों वीडियो को भी आसकी प्राइब देखते रहेगा तो पहले वह खोल लेते हैं जान लेते हैं आखिर इसके अंदर क्या चीज़ है आँ अश्या पर दिखर फिशी ओपन कर लेते हैं यहां से इसे ओपन करेंगे कि अधिक दोस्तों इसमें आद आप यह क्यों सी ऊच्फ जाँए कुछंछ रही से बाहर निकाल लेते हैं और देख लेतें केंदर आखिर आखिर क्या है और यह दूट आ था लिए दोस्तों तो यह उसके पैर देधर लाइट निकली है हमारी और सुमारी की चाहे ले कि इसके बारे मैं बात करेंगे पहले आपको मैं लाइट दिखाता हूं पिननी से बाहर निकाल करके से पॉलो फिन से और दोस्तों देखिए यह है रिंग लाइट इसी तरह कि आप आएगी आप ज्यादर प्राइज के लिए या कम के लिए ज्यातर रिंग लाइट इसी तरह कि आती है वाइट और दोस्तों यह तो आपके बजट में है आपको अलग से लेना पड़ेगा देखिए मैं इस पर चला करके दिखां कि तरह के तो इस तरह का आप यूएस भी चार्जर ले लेंगे कोई आपके पास होगा तो अब यहां पर इस वायर को छलो खोल दीजिएगा काफी जैदा लगबख 2-3 मीटर का वायर होता है तो यह देखे दोस्तों हमने इसे खोल दिया और यहां पर यह रिमोट है तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इस एक कदर दिखाईता हूं किस तरह से यह जलती है क्या होता इसमें दोस्तों इसे बिजली में नहीं लगाना कि किस तरह सिर्फ आपको एडप्टर से जलाना है यह तरह का आप यह जादर ले लेंगे उससे ही जलती है दोस्तों फिल को लगा है तो दोस्तों इसका यूज़ी केवल है निस्टर लगा दिया है चलिए वी से बिजली के में प्लक को लगा कर से देखते हैं कि तरह से जलेगी तो यह देखिए रिंग लाइटर मैंसी स्विच को दो है ओन कर दिता हूं जो इसका स्विच है और अ देखिए दूस्तों यहां पर यह white जल रही है कूछ ऑब देखे दूस्तों इसका जो एलो कलर का हो जाता है याँ पर आप देखेंगे इस तरह से यह थोड़ा color change करते दोस्तों कभी black कभी blue कभी white तो कभी yellow तीन कदर यहाँ पर यह देती है light और दोस्तों इसमें सबसे बढ़ी एक चीज़ और इसके पास जो इसका remote होता है न उसमें आप इसकी light हो कम ज्यादा भी कर सकते हैं यह देखी इस तरह से धीमी होती चली जाएगी ठीके दोस्तों और अब इसे बढ़ाएंगे तो इसके remote में बटन दे रखे हैं उससे आप ज्यादा भी कर सकते हैं ठीके दोस्तों आप इसकी light कम ज्यादा भी कर सकते हैं इसमें यह बहुत अच्छा फिचर है इसके अंदर मतलब एक बहुत ही अच्छी quality है इसके remote में जो कि जो light है उसे आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आपको इसके remote के बारे मैं समझा देता हूं आखिर क्या है इससे मैं बंद कर लेता हूं यहां से तो देखिए जैसे कि मैं आपको भी इसे जलागा कर दिखा दिया था और यह इसका remote आप इसको प्लेग में लगा देंगे तो उसके बाद इसका यह on-off switch है दोस्तों red वाला इससे आप इसे चालू और बंद कर सकते हैं ठीके दोस्तों उसके बाद आपको बीच में यह बाल माइनस वाले को आप दवाएंगे इस तरह करेंगे तो इसकी चमक जए ज्यादा की रोशनी यह जएगी और यह सकी ज्यद् leads में एक सब्सक्राइब ऐसे तो इस जद कर दियो ऑसके यहां से चुचँज होगी ए तुक फैरी कर लेंगे भीस आप इस तरह से यहां कर लेंगे अब इसको यहां से फूल टाइट कर देना है जैसे यह इसको यहां पर लेवल में करके नीचे की तरफ ठीक दोस्तों अब आपके पास इस्टेंड होगा इसको इस तरह से आप इस्टेंड पर यहां पर कस देंगे इस तरह से आपके पास इस्टेंड होगा आप इसे स्टेंड दिखेंगे में यहां पर आपको स्य कड वा मिले moderating तो इसको आपको इसमें लगाना होता है दोस्तो तो इस तरह से यहां ठीक है तो स्य में लग चुका है अब इससे शिदा कर लेज़ेए मैं इस तरह से लगा को अब यहां से आप इसके थूपके थोड़ा जैसे और इसे बिल्कुर सुद्र में कर लिए कर लेंगे इस तरह से यहां की तरफ मोड लेंगे इस कर देource रेका나 अब यहां पर आपको mobile लगाना है तो किस तरह से आप इसे पीछे की तरफ खीचेंगे अपना मोबाइल में लगा लेंगे जैए यहां से प्रेस हो जाता है पीछे की तरफ जैनिकी तरफ यह और ज्यादा बढ़ा हो जाता ही आप हाथ से पकड़ के पीछ तरफ यहां से आप के सामने यह देखने लगेगा और आप इसके सामने खड़े होकर के वीडियो बना सकते हैं तो दोस्तो यही सब कुछ ताइश स्लाइट में मैं आपको बता दिया है यूज कर सकते हैं तो इसकी लाइट काफ ज़्यादा अच्छी होती है आपकी वीडियो में क्वालिटी भी लाती है तो झाल झाल